हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे वेस्ट इंडीज और वर्सेस साउथ अफ्रीका का बीच जो टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा उनके बारे में। ये खेला जाएगा इंडियन समय अनुसार बारह बज के तीस मिनट ए एम में, यानी रात्रि को समय खेला जाएगा। रात्रि को समय खेले जाने वाले मैच में रहेगा उस टीम में वेस्ट इंडीज और साउथ अफ्रीका। वेस्ट इंडीज और साउथ अफ्रीका का बीच जो मुकाबला होगा ये कैसा मुकाबला होगा और इस मुकाबले में कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा। साथ ही साथ डर्म कार्ड यूनिक के बैट्समैन या विकेट कीपर में से कौन रहने वाला है, क्या पिच जो है बैलेंस पिच है या बैटिंग पिच। अगर बैलेंस पिच है तो कौन सा ऑलराउंडर चलेगा और कौन सा ऑलराउंडर फ्लॉप्स होगा। डर्म कार्ड यूनिक ऑलराउंडर के रूम में कौन रहेगा, यूनिक कैप्टन और वाइस कैप्टन के रूम में कौन रहेगा। अगर पिच बॉलिंग पिच है तो कौन सा बॉलर कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी लायक है। <clears throat> जो अगले मैच में विकेट निकाला है क्या आज के मैच में विकेट नहीं निकाल पाएगा? जो अगले मैच में फ्लॉप्स हुआ है क्या आज के मैच में फ्लॉप्स हो जाएगा? चलिए आपको सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताता हूं। सबसे पहले मैं बात कर लेते हैं क्वाइन डी कॉक। भाई क्वाइन डी कॉक का रिकॉर्ड अच्छे हैं लेकिन <coughs> अच्छे हैं लेकिन अभी फ़िलहाल में अगले एक मुकाबले में फ्लॉप्स हुए हैं। उसके बाद ए फादर खेले हैं, खास पॉइंट नहीं दिया है, ये भी फ्लॉप्स हो गए। चासर का रिकॉर्ड हेड टू हेड अच्छे हैं, डर्म का डियोनिक अगले मैच में ये भी फ्लॉप्स हुए हैं। हरी और रियक कॉटन भी खेले हैं खास में, ये चारों का चारों विकेट कीपर का लाइनअप में नाम शामिल है और मौका भी मिला है। चारों में से चारों फेल हो गया विकेट कीपर, लेकिन इसमें से दो जो है ओपनर है, एक तीन नंबर में है, एक चार से पाँच नंबर में बैटिंग करने आएगा। और चारों में से चारों को विकेट कीपर अगले मैच में फ्लॉप हुआ है। चारों में से सबसे अच्छे रिकॉर्ड दो का है, पहला है डिकॉक का, दूसरा है जे रिचर्डसन का। इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड नहीं, आईपीएल के दौरान रिसेंट के मैच काफ़ी फॉर्म में है, अगले मैच में फ्लॉप्स हुआ है। अब बात कर लेते हैं बैट्समैन में। बैट्समैन में आने से पहले मैं आप लोगों को पिच रिपोर्ट बता देते हैं। पिच रिपोर्ट जो है बैटिंग पिच है, गुड फॉर पेसर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर <clears throat> एक सौ बिरासी है। वेन्यू सोवेन पार्क कांगो स्टोन जेम एकल में खेला जाएगा, जेम एकल में खेला जाएगा। जो जेम एकल में मुकाबला होगा वो हाई स्कोर की बात करें तो यहाँ पर 230 से 250 बना है और लो स्कोर की बात करें तो 120 से 150 के बीच बनता है। अब यहाँ पर हरिकेन्स भाई इस आईपीएल के यानी हेड टू हेड मुकाबले हरिकेन्स का काफ़ी अच्छे हैं और चार पाँच मुकाबले में चार मुकाबले में अच्छे प्रदर्शन किए हैं और चार मुकाबले में से दो मुकाबले में अर्धशतक से ऊपर लगाए हैं और दो मुकाबले में 36 और 40 रन मारे हैं। इस कंडीशन में हरिकेन्स अच्छा खासा है और ग्राउंड भी सूट करता है, हेड टू हेड भी रिकॉर्ड अच्छे हैं, वेन्यू भी रिकॉर्ड अच्छे हैं, अभी रिसेंट के फॉर्म भी अच्छे हैं। हरिकेन्स अगले मैच में भी प्रदर्शन किया है। <clears throat> अब बात कर लेते हैं ब्रेकिंग। वेस्ट इंडीज़ की बैट्समैन है और ये हीटर बैट्समैन है। अगर इनकी बॉल को कैच नहीं लिया जाए तो ये काफ़ी लंबे तक टिकाऊ हो सकता है और इनका जब बैटिंग करता है तो अंधाधुंध बैटिंग करता है। इनकी बल्ले से ज़्यादा चौके और छक्के लगने का संभावना है। और इनका स्ट्राइक रेट की बात करें तो 200 से 250 स्ट्राइक रेट से खेलता है, यानी 200 से 40 और पौने तीन सौ तक स्ट्राइक रेट इसका पहुंच जाता है। अब यहाँ पर रविंद्रा ये 30 पॉइंट दिया है, लेकिन साउथ अफ्रीका की तीसरा बैट्समैन है। अब बात कर लेते हैं के मिश्रा उनसठ पॉइंट दिया है, लेकिन इस टीम के खिलाफ एक मुकाबले में शतक लगाए हैं। सिलेक्शन परसेंट कम है, अच्छे खासे ड्रीम टीम में आ गया है। Are Richardson का सिलेक्शन परसेंट लो था, फिर भी इकहत्तर पॉइंट दिया है। ये वेस्ट इंडीज़ की चौथा नंबर में बैट्समैन में शामिल था। अब यहाँ पर एम एस उनतीस पॉइंट तो दे दिया है, लेकिन ये साउथ अफ्रीका के साथ ओपनर या तीन से चार नंबर में उतरता है। लेकिन इन सब छः बैट्समैन का रिकॉर्ड अच्छे हैं, छः बैट्समैन का रिकॉर्ड छः का अच्छे हैं। और टॉस होने के बाद आप इनमें छः में से किसी दो एक जिसको लेना है ले सकते हैं, चाहे आप लोग हेड टू हेड लीग या स्मॉल लीग, मेगा जीएल, जीएल का सेव, जीएल का रिक्सी टीम, जो भी टीम लगाते हैं उन हिसाब से आप अपनी टीम में क्रिएट कर सकते हैं। मैं डेमो के लिए ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बनाऊंगा। ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम का मतलब होता है या तो एंट्री पे डुबाओ या तो 20 से तीस परसेंट या 10 से 15 परसेंट तक प्रॉफिट ले जाओ। अब यहाँ पर इम्पोर्टेंट जो है वो बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर जो रहेगा जेसन होल्डर अच्छा खासा है, डर्म कार्ड यूनिक होगा। ए फ्ली अच्छा खासा प्रदर्शन करेगा। विंडो सर एम मजदूर अच्छा खासा है। एप्रोसन भाई ये बॉलर ठीक है और इनसे बॉलिंग नहीं करवाया जाता था, दो ओवर करवाया जाता था, लेकिन अगले मैच में चार ओवर करवाया गया है और चार ओवर में तीन विकेट भी निकाल लिया है। अच्छे खासे हैं जिसके कारण सिलेक्शन परसेंट हाई है। भले ये इन्हें विकेट नहीं मिलता है, इनके अंदर खासियत ये है कि रन कम बनने देता है। इस कंडीशन में इसे अपने टीम में तो पिक कीजिएगा कीजिएगा, लेकिन ये पाँच नंबर में बैटिंग भी इनका आ जाता है पाँच से छः नंबर में, और बैटिंग से भी लाजवाब प्रदर्शन कर सकता है। अब यहाँ पर देखिए रमेश खेला नहीं, इन सब में से चार ऑलराउंडर है, चार ऑलराउंडर में से चार में से चारों में से तीन ऑलराउंडर फ्लॉप्स हो गए अगले मैच में, एक ऑलराउंडर परफॉर्म किया है। और जो मैच में एक ऑलराउंडर परफॉर्म कर देता है उनका चलने का चांस ज़्यादा हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए, अब बात कर लेते हैं बॉलर सेक्शन में। बॉलर सेक्शन में जे ओवरटन बेस्ट साउथ अफ्रीका का बेस्टमैन बॉलर अच्छे हैं, रिसेंट के मैच भी अच्छे हैं, लेकिन एक विकेट मिला है, विकेट नहीं मिला है। एलियाजा ने इस टीम के खिलाफ खेला नहीं और विकेट भी नहीं मिला है, बॉलर लाजवाब है। लोंगी को विकेट मिलना चाहिए, हेड टू हेड मुकाबले दो मुकाबले में छः विकेट निकाले हैं, अगले मैच में फ्लॉप्स हुए हैं। एंडरसन खेलेगा नहीं। ओमेसन भाई दो विकेट और इनकी पिटाई तो ज़्यादा होता है लेकिन विकेट लेकर जाता है। आई फ्रंट का रिकॉर्ड अच्छे हैं, अगले मैच में फ्लॉप्स हुआ है। अब यहाँ पर एम फाउंड अच्छे खासे प्रदर्शन किया, जी मोती अच्छे खासे रहा। और वो एस्टम मैंने अगले मैच में भी बोल दिया है, अगर ये खेलेगा तो अच्छे खासे विकेट निकाल कर जाएगा। अब यहाँ पर जे वर्सन मात्र एक विकेट लेकर गया है। अब ये आठ जो है, ये आठ बॉलर है। आठ बॉलर में से किसे अपने टीम में रखना चाहिए, किसे ड्रॉप करना चाहिए, किसे अपने टीम में किस कंडीशन में रखना चाहिए, किस कंडीशन में ड्रॉप करना चाहिए, ये भी बताएंगे। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन में। विकेट कीपर सेक्शन में इम्पोर्टेंट विकेट कीपर के रूप में रहने वाला है क्वाइन डिकॉक। ये ओपनर है, मैं जानता हूँ ये फ्लॉप्स होता है और रिसेंट के मैच बुरी चल रहा है, लेकिन ये हेड टू हेड मुकाबले ये भी चार मुकाबले में एक मुकाबले में शतक लगाए हैं, बाकी में फ्लॉप्स हुए हैं। और हो सकता है इनका बल्ले इस मैच में खुल जाए तो अच्छे खासे रन बन सकता है। पिच भी बैटिंग पिच है। जैन अगले मैच में फ्लॉप्स हुआ है, इन दोनों में से किसी एक को ले सकते हैं। मैं फिलहाल के लिए डिकॉक को ले रहा हूं। अब बात कर लेते हैं बैट्समैन में। बैट्समैन में हरिकेन्स ब्रेकिंग को लूँगा। अब इनमें से ए, अब दो बैट्समैन अभी फिलहाल के लिए हैं। अब बॉलर से ऑलराउंडर में एक लूँगा। अब बॉलर सेक्शन में आता हूँ, वेस्टर्न जी मोती को लूँगा क्योंकि फ्रंट को लूँगा, इनका कंफर्म है खेलने का। तीन बॉलर लेने के बाद एक एम वेस्टर्न या लुंगी खेलेगा तो लुंगी को मैं अपनी टीम में लूँगा। ये चार बॉलर लिए हैं, एक ऑलराउंडर लिए हैं। एक ऑलराउंडर में अगर जेसन होल्डर खेलेगा तो जेसन होल्डर को जरूर ट्राई कीजिएगा। अब बात कर लेते हैं बेस्ट में के मिश्रा को आर रोशा को लिया हूँ। अब देखिए मेरा एक विकेट कीपर रहेगा जे रेसन ए फादर या जे रेसन। देखिए पाँच एक कॉम्बिनेशन मैं बनाऊंगा, लेकिन यहाँ पर बन गया चार पाँच का कॉम्बिनेशन, सात चार का कॉम्बिनेशन। और एक ऑलराउंडर को मैं अपने टीम में लूँगा, वो ऑलराउंडर के रूप में साउथ अफ्रीका की तरफ से, या एक बॉलर लूँगा मैं लुंगी को अभी फ़िलहाल मैं ले रहा हूँ क्योंकि रिसेंट के मैच अच्छे हैं और लुंगी हेड टू हेड मुकाबले में फ्लॉप्स हुए हैं। देखिए मैंने पाँच बॉलर रखा हूँ, बैटिंग पिच है फिर भी मैं पाँच बॉलर रखा हूँ क्योंकि इस आईपीएल के दौरान किसी भी कंडीशन में विकेट तो गिर सकता है और रन भी बन सकता है, हाई स्कोर भी बनता है, लो स्कोर भी बनता है। और वेस्टर्न को लिया जिमोती प्रोडन ओमेश और यहाँ पर लुंगी। पाँच बॉलर रखा हूँ, एक कोलंडर रखा हूँ, चार बैट्समैन रखा हूँ, चार बैट्समैन और एक विकेट कीपर। अब नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए कैप्टन और वाइस कैप्टन। अगर सेफ कैप्टन देना चाहेंगे हरी कैंस रहेगा, क्योंकि इस आईपीएल के दौरान अच्छे खासे प्रदर्शन किया है, जिसके कारण ओपनर है और बैटिंग लाजवाब करता है और इन्हें आउट होने का संभावना भी कम होता है। हरिकेन्स को कैप्टन दिया हूँ, आप बैंकिंग या के मिश्रा में से किसी एक को वाइस कैप्टन दे सकते हैं। अगर आप लोग बॉलर सेक्शन में देना चाहते हैं, थोड़ा रिक्सेबल बॉलिंग में, वो रहेगा लुंगी। मैं फिर कहता हूँ लुंगी रहेगा अच्छा बॉलर, लेकिन अगले मैच में फ्लॉप हुआ है। लुंगी का अच्छा रिकॉर्ड है, आ, या ए प्रोसो को साउथ अफ्रीका की तरफ से रख सकते हैं। हाँ, सेव टीम करते हैं। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है। मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा, इस तरह से रहेगा। आ
मकई देखी।
हम्म,
हे।
हाँ क्या कल का?
मकई।